तो Hey friend, welcome to Karmakar YouTube helpline channel. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा portal लाया हूं, एक ऐसा portal लाया हूं जिस portal के अंदर आपको भर भर के सर्विसेज दिखने मिल जाएगा। इस portal के आपको AEPS, BBPS, government service, legal service, loan service and another all services दिखने आपको मिल जाएगा। और ये सब जो सर्विसेज है ना, आप बिल्कुल बिल्कुल फ्री पे यूज कर सकते हैं। फ्री पे आप इस पे एजेंट आईडी क्रिएट करके ये सब सर्विसेज को यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपने अभी तक Karmakar YouTube helpline चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा देना, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरीका के वीडियो आपको हमेशा ही मिलते रहेगी। तो फ्रेंड्स, हम लोग वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो अगर आप इस portal पे काम करना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां पे आपको इस portal का लिंक मिल जाएगा। जिस लिंक के ऊपर प्रेस करते आपको सामने में कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख जाएगा। अब आपको क्या करनी है, यहाँ पे मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ क्या क्या सर्विसेज आपको दिखने मिलेगा। बट ये सब जो सर्विसेज है ना, ये सब सर्विसेज हम ऑल विस्तार पे हम आपको दिखाएंगे। इस पे एक और ज़्यादा फीचर वाला सर्विसेज है कि आप इस portal से all Bank का कैश भी डिपॉजिट कर सकते हैं। चलिए विस्तार पे जानते हैं। विस्तार पे जानने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात है, इस पे आपको पहले सिंग अप करना पड़ेगा। सिंग अप करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, portal को ऑन करने के बाद यहाँ पे आपको सिंग अप का बटन दिख रहा होगा, जिसके ऊपर आपको प्रेस करनी है। प्रेस करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरीका का इंटरफेस आ जाती है। तो आपको यहाँ पे क्या करनी है, पहले आपको यहाँ पर एजेंट टाइप को सिलेक्ट करनी है। उसके बाद first name, last name, mobile number, email address, shop name, date of birth, pin code, ये सब एड्रेस वगैरह, सिटी वगैरह डालकर आपको नीचे के तरफ यहाँ पे कैप्चर कोड मिलेगा, जो कैप्चर कोड फिल करके सिंग अप कर सकते हैं। सिंग अप करने के बाद आपको क्या करनी है, सिंग इन बटन पे प्रेस करनी है। तब तक आपका मोबाइल पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड सेंड कर दिया जाएगा portal के तरफ से। आप अपना यूजर नेम एंड पासवर्ड देकर आप इसको लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन कैसे करनी है, यूजर नेम के जगह पर अपना मोबाइल नंबर डाल दो, उसके बाद जो पासवर्ड आपको भेजा है मैसेज के द्वारा वो पासवर्ड डाल दो, एंड जो कैप्चर कोड हो कैप्चर कोड डालकर लॉगिन करो। उसके बाद आपको एक ओटीपी वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद कंप्लीटली आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। मेरा अकाउंट को लॉगिन करता हूं एंड आगे का प्रोसेस आपको स्टेप बाय स्टेप करके दिखाता हूं। थोड़ा ध्यान से देखो तभी आप इस पर काम कर सकते हैं। तो दोस्तों फाइनली मेरा अकाउंट ओपन हो चुकी है। डैशबोर्ड का इंटरफेस आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पे टोटल AEPS कितना यूज हुआ, टोटल मनी ट्रांसफर कितना हुआ, टोटल कमीशन आपका कितना बना, टोटल रिचार्ज कितना हुआ और ऊपर टोटल आपका वॉलेट, सब कुछ यहाँ पे दिख रहा होगा। बिल्कुल ये इंटरफेस है। और यहाँ पे सबसे पहले ही एक टॉप अप फ्लैश हो रहा होगा कि आप यहाँ से आप एक मिनट के अंदर विदाउट पेपर वर्क के आप दस हज़ार तक का लोन ले भी सकते हैं एंड अपना कस्टमर को दिलवा भी सकते हैं। क्लियर हो गया? उसके बाद हम समझ लेते हैं इसके अंदर सर्विसेज क्या क्या है। सर्विसेज समझने के बाद ये सब सर्विसेज को यूज करने का आपका बेनिफिट क्या है, ये सब हम आपको समझाएंगे, तो थोड़ा ध्यान से वीडियो को वॉच कीजिए। सर सबसे पहले हम सर्विसेज के ऊपर प्रेस करते हैं तो हमारा सामने में कुछ इस तरीके के सर्विसेज पेज ओपन हो जाती है। तो यहाँ पर B to B services and legal services दिखा रहा होगा। फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है कि बी टू बी सर्विसेज जो है, यहाँ पर बी टू बी सर्विसेज के अंदर आप देख सकते हैं काफ़ी सारे सर्विसेज देख सकते हैं। इंस्टेंट लोन सर्विसेज जो मैं आपको अभी अभी बताया, लोन ले भी सकते हैं एंड अपना कस्टमर को दिलवा भी सकते हैं। उसके बाद N S D L payment bank का सी एस पी भी इस पे है। आप अपना इस portal को यूज करते हैं तो आपका एक मिनी बैंक भी बन जाती है। उसके बाद फिक्स्ड डिपॉजिट, I R C T C, उसके बाद AEPS express recharge, pan card, ये सब आपको काफ़ी सारे सर्विसेज आपको यहाँ पर दिखने मिल जाती है। ये सब सर्विसेज को आप बिल्कुल बिल्कुल फ्री पे यूज कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड इस पे लीगल सर्विसेज भी है, जो government services भी है। जो लीगल सर्विसेज के ऊपर आप प्रेस जब भी करते हैं तो आपके सामने में लीगल सर्विसेज जितने सारी है सब कुछ सर्विसेज ओपन हो जाती है। फिलहाल तो यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पर है कोटक महिंद्रा बैंक का अकाउंट ओपनिंग। फ्रेंड अगर आप किसी को Kotak Mahindra bank account opening करके देखते देते हैं तो आपका बेनिफिट सौ रुपया होती है। आप एक अकाउंट बनाते हैं तो आपका सौ रुपया मिलती है। फ्रेंड्स यहाँ पर उसके बाद apply resident certificate, apply income certificate, apply caste certificate, apply now ration card, apply यहाँ पे all bank cash deposit. Friends यहाँ पे मुझे एक बात बढ़िया लगा, काफ़ी सारे portal है जो cash deposit का फैसिलिटी देती है, काफ़ी सारे portal, लेकिन सभी बैंक का नहीं देता है। बट ये जो portal है ये all Bank का cash deposit का सर्विस दे रहे है, जिस पे आपको मैक्सिमम सात रुपीज़ का आपका बेनिफिट होने वाली है। उसके बाद आपको यहाँ पे Ayushman card download, mega job card, यहाँ पे काफ़ी सारे वेस्ट बंगाल आपके इस श्रम, यहाँ पे N S D L PAN, PAN centre, PAN centre भी ओपन कर सकते हैं। उसके बाद death certificate, lost PAN card, West Bengal ration card download, यहाँ पे I I T R filling, I T R registration, G S T registration, Aadhaar service, G S T services, voter services, voter ID, यहाँ पे काफ़ी सारे सर्विसेज आपको लीगल सर्विसेज यानी government services आपको मिलती है। ये सब सर्विसेज यूज करने के लिए जस्ट आपको एक्टिव नाउ के ऊपर प्रेस करनी है, देन सबमिट के ऊपर प्रेस करनी है, देन ओके करनी है, आपका अकाउंट यानी आपका सर्विसेज एक्टिव। अब उसके बाद आप बहुत ही आसानी से इसको यूज कर सकते हैं। बस इस तरीका से यहाँ पे जो सर्विसेज है ये सब सर्विसेज को आप यूज कर सकते हैं एक्टिव कर करके बिल्कुल बिल्कुल मुफ्त पे।
फ्रेंड्स, उसके बाद हम लोग समझ लेते हैं ये सब सर्विसेज तो ठीक ठाक है, ये सब काम भी ठीक ठाक होती है, लेकिन बेनिफिट क्या है हम आपको बेनिफिट समझाने का कोशिश करते हैं। थोड़ा ध्यान से सुनो, मेरा बात सुनो ध्यान से। यहाँ पर जो BBPS है, जो BBPS सर्विसेज है, यहाँ पर अगर आप रिचार्ज पे, रिचार्ज पे क्या है, यहाँ पे B B BBPS services पे रिचार्ज पे आपको 5% का कमीशन मिलती है। उसके बाद जो, उसके बाद जो AEPS सर्विस होती है, तो AEPS सर्विसेज पे क्या है फ्रेंड, AEPS सर्विसेज इस पे यूज करने के लिए आप लोगों का सुविधार्थ के लिए यहाँ पर तीन बैंक के साथ पार्टनरशिप करके आपको AEPS सर्विस दे रही है। तीन बैंक क्या क्या है, Yes bank, NSDL bank and ICICI bank. आप इस पे आपको AEPS पे मैक्सिमम कमीशन पंद्रह रुपया का मिलती है एंड स्टेटमेंट पे आपको दो रुपया का। उसके बाद कैश, cash deposit आपको मैं पहले ही बताया, cash deposit पे आपको सात रुपया का आपको कमीशन मिलती है। उसके बाद कोटक महिंद्रा बैंक का अकाउंट ओपनिंग करवा कर देते हैं तो आपको सौ रुपया का बेनिफिट मिलती है। तो ये सब मैं पहले भी बता चुका हूँ, फिर भी आपको याद दिलवा दिया कि इस पे आपका इतना ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाली है। उसके बाद समझ लेते हैं सर्विसेज के नीचे है प्रोफाइल सेक्शन, जहां पर जाकर अपना प्रोफाइल को अच्छी तरीका से कस्टमाइज कर सकते हैं, पिन, पिन वगैरह चेंज वगैरह कर सकते हैं। वॉलेट सेक्शन पे जाकर आपको यहाँ पर अपना वॉलेट का समरी देख सकते हैं। आपको यहाँ पे क्यूआर कोड दिया जाता है, जो क्यूआर कोड को आप यहाँ पे स्कैन करके आप पेमेंट ले सकते हैं। उसके बाद आपको कंप्लेंट बॉक्स है, कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कंप्लेंट बॉक्स में आप अपना कंप्लेंट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, बहुत जल्द से जल्द आपका कंप्लेंट को सॉल्व कर दिया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर एक शॉपिंग सेक्शन आती है, जहां पर क्या होता है कि ये सब जो सर्विसेज है, ये सब सर्विसेज यूज करने के लिए आपको कुछ प्रोडक्ट का जरूरत पड़ता है, जैसे कि हुआ कैश में कैश काउंटिंग मशीन, उसके बाद thermal printer, sweep machine, mini ATM, इसके बाद फिंगरप्रिंट स्कैनर, ये सब सर्विसेज ये सब खरीद सकते हैं यहाँ से आप, आपको बेस्ट प्राइस पे आपको मिल जाएगी। उसके साथ साथ रिपोर्ट सेक्शन पे जाकर अपना रिपोर्ट्स वगैरह देख सकते हैं। फिलहाल तो यही सब कुछ है। और इधर देख सकते हैं, इधर थ्री लाइन पे अपना प्रोफाइल दिखेगा जिसको आप कस्टमाइज कर सकते हैं। हम रिटर्न जाते हैं डैशबोर्ड पे और कुछ बात आपको समझाने का कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस portal पे काम करना चाहते हैं तो number and email address flash हो रहा होगा। ये जो portal है, ये portal का एडमिन का नंबर है। आप इन लोगों के साथ कांटेक्ट करके आप कोई भी पूछा, पूछताछ हो या फिर कुछ भी जानकारी हो तो ले सकते हैं। एंड, uh, मतलब कांटेक्ट करके आप अपना हिसाब से बातचीत कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर है इस portal का, आप बातचीत करके आईडी भी ले सकते हैं या फिर कुछ ज़्यादा जानकारी भी ले सकते हैं। कोई भी पार्ट मिस हुआ होगा तो ये इससे बात कर लेना, आपका सॉल्व कर दिया जाएगा। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलता है, तब तक के लिए बाय।